चिंता।
प्रश्न दो सौ इक्यावन। महाराज जी, कल रात आपने कहा था कि सभी आत्माएँ दुखी हैं क्योंकि वे सभी परमपिता परमात्मा से बिछड़ी हुई हैं। फिर क्यों कुछ लोग, कुछ आत्माएँ एक आनंद भरा, प्यार भरा और आशावादी माहौल बना देती हैं, जबकि कुछ आत्माएँ बहुत दुखी और निराशावादी होती हैं?
मालिक इस रचना में चाहे हमें कुछ भी दे दे, उसे खोने का डर हमेशा बना रहता है। अगर हमारे पास बहुत ज़्यादा दौलत है तो आपके मन में हमेशा यह डर बना रहता है कि मालिक ने मुझे इस दुनिया में इतनी ज़्यादा दौलत दी है, कहीं मैं इसे खो ना बैठूं, कहीं बैंक फेल ना हो जाए, कहीं कंपनियाँ फेल ना हो जाएँ, कहीं शेयरों के भाव ना गिर जाएँ, कहीं डाकू मुझे लूट ना लें। इन सब बातों से धन दौलत खोने का डर बना ही रहता है। आपकी पत्नी बहुत खूबसूरत है और आपको इस बात की बहुत खुशी है, लेकिन आपके मन में हमेशा एक डर रहता है कि कहीं वह आपको छोड़ ना जाए, आपको धोखा ना दे, बीमार ना पड़ जाए या फिर किसी दुर्घटना में उसकी मौत ना हो जाए। हमारे मन में इस ज़िंदगी में हासिल की हुई अच्छी से अच्छी चीज़ों को खो देने का डर हमेशा बना रहता है। जब तक हमारी खुशियाँ डर की बुनियाद पर टिकी हैं, हम कभी खुश नहीं रह सकते।
प्रश्न दो सौ बावन। महाराज जी, आप कहते हैं कि हमें हमेशा खुश, मिलनसार और मुस्कुराते रहना चाहिए, लेकिन कभी-कभी जब हमारे अंदर सदगुरु के दर्शन की बहुत तड़प होती है, तब हम मुस्कुरा नहीं पाते और ना ही खुश नजर आते हैं। लेकिन असल में यही वे पल होते हैं जब हम सबसे ज़्यादा खुश होते हैं। बस लोगों को पता नहीं चलता कि हम खुश हैं।
हम कब खुश होते हैं? हम कब सुकून महसूस करते हैं? जब हमारे मन में कोई चिंता नहीं होती। जब हम अपनी चिंता किसी दूसरे पर डाल देते हैं, तब हम ज़्यादा दुखी नहीं होते। अगर हम अपनी चिंता मालिक को दे दें, उसकी रजा में रहें, जो कुछ भी हो उसे कबूल करें और सोचें कि जो कुछ भी हो रहा है मेरे भले के लिए ही हो रहा है, तो कुदरती बात है कि हम खुश और शांत रहेंगे। जब हम सारी परेशानियों का बोझ अपने कंधों पर ले लेते हैं, फिर तो हम कभी उन परेशानियों से मुक्त नहीं हो पाएँगे। चिंता करने से कभी किसी समस्या का हल नहीं होता, इसलिए हमारा दुखी होना कुदरती बात है। हम केवल तभी खुश रह सकते हैं जब मन शांत हो, और मन तभी शांत होगा जब यह शब्द या नाम से जुड़ जाएगा, और जब हम मालिक की मौज में रहना सीख जाएँगे, तब हर हाल में खुश रह सकेंगे। लेकिन जब आप सारा बोझ अपने कंधों पर ले लेते हैं, तब आप उस चिंता के बोझ के तले दब जाते हैं। फिर आप मुस्कुराने की कितनी भी कोशिश क्यों ना करें, कभी खुश नहीं रह सकते।
प्रश्न दो सौ तिरपन।
Radha स्वामी महाराज जी, आप कहते हैं कि आप 35 वर्षों से एक ही संदेश देते आ रहे हैं। आपके संदेश की एक बात यह है कि चिंता ना करें। इस बारे में दिलचस्प बात यह है कि एक गीत लगभग सारे संसार में लोकप्रिय है, जिसके बोल हैं, चिंता मत करो, खुश रहो। काश मैं आपको यह गाकर सुना सकता, लेकिन मैं ऐसा नहीं कर सकता।
आप कोशिश करके खुश नहीं हो सकते। अगर आप चिंता करना छोड़ देंगे तो अपने आप ही खुश रहने लगेंगे। यह आशावादी सोच है, निराशावादी नहीं। अगर आपको कोई फिक्र ही नहीं है तो आप अपने आप ही खुश रहेंगे। इंसान तो स्वभाव से खुश मिजाज और सब्र संतोष वाला है। हमें दुखी करती हैं हमारी ख्वाहिशें, हमारी चाहतें, हमारी आकांक्षाएँ और हमारी इच्छाएँ। जब ये पूरी नहीं होती तो हम दुखी हो जाते हैं। लेकिन अगर हमारी कोई ख्वाहिश ही ना हो तो हम अपने आप ही खुश रहेंगे। हमारी चाहतें ही हमें दुखी करती हैं और सभी चाहतें कभी पूरी नहीं हो सकती। जो कुछ भी आपके भाग्य में है, वह ज़रूर मिलेगा। जो आपके भाग्य में नहीं है, वह आपके चिंता करने पर भी आपको नहीं मिलेगा। ऐसा नज़रिया अपना लेना ही परमात्मा की रजा में रहना है।
प्रश्न दो सौ चौवन। महाराज जी, आप कहते हैं कि हमें किसी चीज़ की चिंता नहीं करनी चाहिए। हम अपने आप को चिंता करने से कैसे रोक सकते हैं?
आपकी चिंता का कारण क्या होता है? आने वाले समय में किसी मुसीबत का अंदेशा और बीते हुए समय के लिए पछतावा? इसलिए अगर हर चीज़ किस्मत के मुताबिक ही होनी है तो चिंता क्यों करें? जो कुछ हम पीछे कर आए हैं, उसके बारे में चिंता करने से हमारी कोई समस्या हल नहीं हो सकती। हम जीवन में व्यावहारिक होकर ही अपनी चिंताओं से छुटकारा पा सकते हैं, इसलिए भजन सिमरन करते रहें। जब आपका मन अंतर में शब्द और नाम से जुड़ जाता है, तब आप ना तो बीते हुए कल के बारे में सोचते हैं और ना ही आने वाले कल की चिंता करते हैं। यह मन ही है जो इंद्रियों के भोगों की तरफ़ मुड़ जाता है और दुनियावी समस्याओं की चिंता करने लगता है या फिर शब्द से जुड़कर अंतर्मुख हो जाता है। इसलिए जब आप अपने मन को अंतर में प्रकाश और शब्द धुन से जोड़ देते हैं तो अपने आप चिंता करना छोड़ देते हैं। आपको अपने अंतर में ही वह आनंद, शांति और खुशी हासिल हो जाती है। आप अपने आप को तैयार कर रहे हैं। भजन सिमरन आपको अपनी प्रारब्ध खुशी से ना सही, कम से कम मुस्कुराकर कबूल करना सिखा देता है। भजन सिमरन का यही मकसद है। बीते समय को लेकर बेवजह सोचने और भविष्य की चिंता करने से कोई समस्या हल नहीं होती। इसलिए हमें वर्तमान में ही जीना चाहिए। हमें अपनी ज़िंदगी का हर दिन जीना है। इसलिए हमें दिन कैसे बिताना है, इस बारे में सोच लेना चाहिए और फिर उसे अच्छे ढंग से खुशी खुशी बिताना चाहिए और अपना भजन सिमरन करना चाहिए।
सिर्फ यही एक तरीका है जिससे हम दुनियावी चिंताओं और दुनियावी समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं। इसलिए मांग करते रहने के बजाय अपने प्रारब्ध को कबूल करना सीखें।
प्रश्न 255 महाराज जी, मेरा सवाल चिंता करने के बारे में है। सत्संगियों का चिंता करना उनके अंदर विश्वास की कमी को प्रकट करता है। क्या चिंता करने से हम कर्म बनाते हैं?
चिंता करने से कभी किसी को फायदा नहीं होता। इससे किसी समस्या का हल नहीं होता। जब हम चिंता करते हैं तो निश्चय ही हमें अपने आप पर भरोसा नहीं होता और इससे यह भी जाहिर होता है कि हमें सदगुरु पर भी पूरा भरोसा नहीं है। अगर हमें विश्वास हो तो हम अपनी समस्या उन्हें सौंपकर हालात का सामना करेंगे और सदगुरु पर ही सब छोड़ देंगे। अगर हमें विश्वास है कि वे हमारी समस्या सुलझा रहे हैं तो उन्हें सुलझाने दें। वैसे भी चिंता करने से ना तो आपकी कोई सहायता होगी, ना ही आपकी समस्या हल होगी। अगर इससे आपकी कोई समस्या हल होने वाली नहीं है तो फिर चिंता क्यों की जाए? अगर किसी कलाकार को कोई अभिनय करने के लिए दिया गया है तो वह चिंता क्यों करे? उसे वह अभिनय करना है, उसके पास और कोई चारा नहीं है, वह मजबूर है। हमारा रोल पहले से ही तय हो चुका है, इसलिए इसे निभाना ही है। इस तरह चिंता से कभी कोई समस्या हल नहीं होती।
प्रश्न 256 महाराज जी, आखिर मैंने चिंता करना छोड़ दिया है, लेकिन मुझे डर है कि जब मैं घर वापस जाऊँगा तो मैं फिर से चिंता करने लग जाऊँगा। क्या आप मुझे बताएँगे कि सत्संगी को चिंता क्यों नहीं करनी चाहिए?
यह बहुत सीधी सी बात है। अगर भाग्य में कुछ लिखा है और हमें उसे भोगना है तो क्या उसकी चिंता किसी समस्या को हल कर सकेगी? अगर चिंता से किसी समस्या का हल नहीं होता तो फिर अपने आप को सजा क्यों दें? चिंता कई तरह की हो सकती है और यह हर इंसान पर निर्भर करता है कि उसे किस प्रकार की समस्याएँ हैं। लेकिन आमतौर पर हमारा नजरिया यही होना चाहिए कि जब सब कुछ पहले से ही निश्चित है और वह चाहे अच्छा है या बुरा, उसे भोगना ही है, तो फिर चिंता क्यों करें? बेवजह उनकी चिंता करने की बजाय हम क्यों ना उन समस्याओं को सुलझाएं, उनका सामना करें और उन्हें झेल लें।
मुझे लगता है कि मैं ज़्यादातर वक्त उन बातों की चिंता करने में बिताता हूँ जो अभी तक हुई ही नहीं है। मैं चिंता करने की आदत के कारण ही चिंता करता हूँ। मुझे लगता है कि यह मेरी आदत थी। जब तक मैं यहाँ रहा, मैंने इस आदत से छुटकारा पा लिया, लेकिन मुझे डर है कि मैं फिर से चिंता करनी शुरू कर दूँगा।
आपने देखा है कि हम इतनी ज़्यादा चिंता करते हैं कि यह हमारी आदत ही बन जाती है। इसलिए अगर आप यह आदत छोड़ना चाहते हैं तो चिंता करना छोड़ दें।
दूसरी समस्या यह है कि मेरा सारा परिवार ही चिंता करता है और मैं सारा वक्त उनके साथ ही रहता हूँ, इसलिए मेरे विचार में यह भी एक कारण हो सकता है।
सिर्फ आपका परिवार ही नहीं, मेरे ख्याल से हर कोई चिंता करता है। या तो हम गुजरे हुए वक्त की चिंता कर रहे होते हैं या फिर आने वाले समय की, लेकिन हम वर्तमान में शायद ही कभी रहते हैं। हर कोई यही करता है, इसलिए इससे ऊपर उठने की कोशिश करें।
प्रश्न दो सौ सत्तावन, क्या ज़िंदगी की किसी भी समस्या को हल करने के लिए पूरी तरह से परमात्मा का आसरा लेना ठीक है?
अगर आपने खुद को परमात्मा के हवाले कर दिया है तो फिर कोई समस्या नहीं रहती। आपकी सभी समस्याएँ मालिक की बन जाती हैं और आप बीच में से निकल जाते हैं। अगर आपने खुद को मालिक को सौंप दिया है तो आपकी कोई समस्या ही नहीं रहेगी। समस्याएँ तभी होती हैं जब आप खुद को परमात्मा से अलग महसूस करते हैं। जब आप यह सोचते हैं कि आपका वजूद ही नहीं है और जो कुछ है केवल वही है, तो आपकी कोई समस्या ही नहीं रहती। रजा में रहना।
प्रश्न दो सौ अट्ठावन। महाराज जी, क्या सत्संगी के लिए यह अच्छा नहीं है कि वह खुश मिजाज रहे और ज़िंदगी को ज़्यादा गंभीरता से ना ले? मेरे विचार में हम में से कुछ लोगों की यही समस्या है।
हमें यह जानना होगा कि हमारे तनाव की वजह क्या है। ऐसी कौन सी बात है जिससे जिंदगी में तनाव महसूस हो रहा है? आराम और चैन से क्यों ना रहें? जो होना है वह तो होके ही रहेगा। हम अपने मन में तनाव क्यों पैदा करें? भजन सिमरन हमेशा आपको सुकून देता है। आपका मन जितना ज्यादा इंद्रियों के भोगों की तरफ दौड़ता रहता है, उतने ही ज्यादा आप परेशान रहते हैं। जितना ज्यादा आप मन को इनसे निकालकर आंखों के केंद्र पर लाते हैं, अपने अंतर में उतनी ही ज्यादा शांति महसूस करते हैं। जब आप अंदर से शांत होंगे तो आप अपने आप ही दूसरों को भी शांत करेंगे। अगर आप अपने अंदर खुशी महसूस करेंगे तो आप जहां कहीं भी जाएंगे वहां भी खुशी का माहौल पैदा करेंगे। आपकी जिंदगी 50, 60, 70 साल की है। इसमें तनाव महसूस करने के लिए है ही क्या? आखिर हमें इस जिंदगी में कितना चाहिए? सारी दुनिया हमारे कदमों में हो सकती है, लेकिन हमारी असली ज़रूरतें क्या हैं? एक दिन में आप कितना खाना खा सकते हैं? आप कितने कपड़े पहन सकते हैं? आपको सोने के लिए कितनी जगह चाहिए? हर इंसान की केवल यही बुनियादी ज़रूरतें हैं। इसलिए इन सब के बारे में चिंता क्यों की जाए?
इससे क्या फ़र्क पड़ता है कि हमारे पास सोने के लिए एक ही कमरा है या हमारे घर में बीस कमरे हैं? इससे क्या फ़र्क पड़ता है कि हमारे खाने में दो व्यंजन हैं या बीस व्यंजन? या फिर पहनने के लिए दो जोड़े कपड़े हैं या कपड़ों से भरी हुई अलमारी है? यह तो बस आपका नज़रिया ही है जो आपको बेचैन करता है, जो आपको उन चीज़ों को हासिल करने के लिए मजबूर करता है। आप सोचते हैं, मेरे पड़ोसी के पास इतना ज़्यादा है और मैं उससे पीछे रह गया हूँ। ये बातें हमारे अंदर बेवजह तनाव पैदा करती हैं, जिनसे हम आसानी से बच सकते हैं। हमें इन बातों को सहजता से लेना चाहिए। यह तो सिर्फ़ हमारा अपना नज़रिया है, जिसकी वजह से हम अशांत या शांत रहते हैं। हमें ज़िंदगी की घटनाओं को स्वीकार करना चाहिए। आप ज़िंदगी की घटनाओं का सिलसिला नहीं बदल सकते, पर खुद को हमेशा उनके मुताबिक ढाल सकते हैं। अपने आप को ज़िंदगी की घटनाओं के मुताबिक ढालने से आप हमेशा खुश और शांत रहेंगे। अगर आप प्रवाह की उल्टी दिशा में तैरने लगेंगे तो डूब जाएँगे। अगर आप धारा के साथ साथ तैरेंगे तो आसानी से किनारे तक पहुँच जाएँगे। गर्मी ने तो आना ही है। अगर आप गर्मी के लिए तैयारी नहीं करते तो आप दुखी तो होंगे ही। सर्दी का मौसम भी आएगा। अगर आप अपने आप को सर्दी के मौसम के मुताबिक नहीं ढालेंगे तो भी आप दुखी होंगे। अगर हम हालात के मुताबिक अपने आप को ढालते रहते हैं तो सुखी रहेंगे। हमें इस जीवन काल के दौरान अच्छे और बुरे दोनों तरह के कर्मों में से गुजरना है। इसलिए हमें अपने आप को हर हालात के मुताबिक ढालते रहना है। इसीलिए हमें अपना नज़रिया बदलने की ज़रूरत है। तभी हम शांत और खुश रहेंगे। अगर हम अपने आप को हालात के मुताबिक नहीं ढालते तो हम दुखी रहेंगे। मिसाल के तौर पर हमारे रिश्तेदारों की मौत निश्चित है। अगर हम इसे मालिक की रजा मान लें तो बेहतर होगा। अगर हमें उसकी रजा में रहना मंजूर नहीं तो दुखी रहेंगे। बीमारी भी आएगी, लेकिन हमें इसे स्वीकार करना है और अपनी तरफ़ से उसका इलाज करने की पूरी कोशिश भी करनी है। अगर हम इसे स्वीकार नहीं करते और रोते चिल्लाते रहते हैं तो भी क्या होगा? हम ज़िंदगी की घटनाओं का सिलसिला तो नहीं बदल सकते। हाँ, हम बिना वजह दुखी ज़रूर होते रहेंगे। इसलिए अगर हम खुद को ज़िंदगी की घटनाओं के मुताबिक ढालते जाते हैं तो ज़रूर सुकून भरी ज़िंदगी बिताएँगे। लेकिन अगर हम लहरों से उल्टी तरफ़ तैरने की कोशिश करेंगे तो दुखी ही रहेंगे। अंधेरे को कोसने के बजाय अच्छा है हम दिया जला लें। अपनी किस्मत या किसी और चीज़ को कोसने की क्या ज़रूरत है? हमें दिया जलाने की कोशिश करनी चाहिए। हमें जीवन में सही दिशा की तरफ़ बढ़ने और अपने लक्ष्य को हासिल करने की सोच रखनी है।
प्रश्न दो सौ उनसठ।
क्या हम कभी अपने भाग्य को बदल सकते हैं?
हम हमेशा चाहते हैं कि ज़िंदगी की घटनाएँ हमारी मर्ज़ी के मुताबिक हों, जो कि मुमकिन ही नहीं है। कर्मों की लहरें तो उठती ही रहेंगी। अगर आप लहरों के साथ साथ तैरते जाएँगे तो यह ज़िंदगी जीना आसान हो जाएगा। अगर आप लहरों से उल्टे रुख की तरफ़ तैरने लगते हैं तो जीना मुश्किल हो जाएगा। हमें भाग्य के उतार चढ़ाव के साथ साथ चलना है। हम उसे बदल नहीं सकते, क्योंकि हमारा भाग्य दूसरे लोगों के भाग्य के साथ भी जुड़ा होता है। ऐसा नहीं है कि किसी इंसान का भाग्य उसका निजी मामला है, उसका भाग्य इस संसार में बहुत से लोगों से जुड़ा होता है। एक इंसान के प्रारब्ध को बदलने का मतलब है प्रारब्ध के पूरे सिलसिले को बदलना, जो नामुमकिन है। हो सकता है कि प्रारब्ध का भुगतान करते वक्त व्यक्ति उसका असर महसूस ना करे, लेकिन वह उस सिलसिले को तोड़ नहीं सकता। इसलिए उसे हर बात को मुस्कुराते हुए कबूल करना चाहिए।
प्रश्न 260 महाराज जी, हम अपने भविष्य की योजना बनाने में कितने समर्थ हैं? क्या यह हमारे जन्म से ही निश्चित होती है?
हमारा भविष्य केवल यही है, परमपिता परमात्मा से मिलाप करना। हमारा कोई और भविष्य नहीं है।
लेकिन हमें इस दुनिया में भी रहना है।
बिल्कुल हमें यहीं रहना है, चाहे आप इसकी योजना बनाएँ या ना बनाएँ, आप फिर भी यहीं रहेंगे। अगर आप योजना बनाने का काम बेहतर हाथों में छोड़ दें तो आप और भी अच्छा जीवन बिता पाएँगे। अगर आप योजना बनाने का काम अपने हाथों में रखेंगे तो आप दुखी रहेंगे। अगर आप अपने जीवन की बागडोर मालिक पर छोड़ दें और जो कुछ आपके साथ हो उसे उसकी रजा मान लें तो आप खुश रहेंगे, क्योंकि योजना बनाना उसके हाथों में है। आपने तो सिर्फ़ जीवन की घटनाओं के अनुसार अपने को ढालना है। आपको लहरों के साथ साथ चलने के लिए खुद को ढालना है। आप चाहे कितनी भी योजनाएँ क्यों ना बनाएँ, कितनी भी प्रार्थना क्यों ना करें, जीवन की घटनाओं को कभी नहीं बदल सकते। लेकिन आप खुद को जीवन की घटनाओं के अनुसार ढाल ज़रूर सकते हैं। जीवन की घटनाओं के मुताबिक खुद को ढाल लेने से आप सुखी रहेंगे, क्योंकि घटनाएँ कभी आपकी मर्ज़ी के मुताबिक नहीं घटेंगी।
तो क्या यह हमारा नज़रिया ही है जो हमारे लिए ज़िंदगी की घटनाओं का सामना करना आसान बना देता है?
हाँ, गर्मी का मौसम भी आएगा और सर्दी का मौसम भी आएगा। आप मौसम के इस दौर को कभी नहीं बदल सकते।
अगर आप गर्मी के मुताबिक ढल जाते हैं तो आप सुखी रहेंगे। अगर आप सर्दी के मुताबिक खुद को ढाल लेते हैं तो भी आप सुखी रहेंगे। जीवन की घटनाओं को कोई नहीं बदल सकता। हमें उनका सामना करना ही पड़ता है। योजना तो पहले ही बन चुकी है, हमें केवल उसे भोगना है। इसलिए यह आप पर निर्भर करता है कि आप इसे खुशी से भोगते हैं या दुखी होकर। अगर आप जिंदगी से समझौता करते जाते हैं तो आप खुशी से जीवन बिताएंगे। अगर आप जीवन की घटनाओं को बदलने के लिए संघर्ष करते रहेंगे तो आप उनमें से गुजरते हुए दुखी रहेंगे। फिर मालिक हमसे कहीं बेहतर योजना बनाता है। हमें तो पता ही नहीं है कि हमारे लिए अच्छा क्या है। वही जानता है कि हमारे लिए क्या अच्छा है। हम कुछ चीजों को पाने के लिए सालों साल घुटने टेक कर प्रार्थना करते हैं और जब हमें वे मिल जाती हैं तो शायद उनसे छुटकारा पाने के लिए हमें दस गुना और ज्यादा प्रार्थना करनी पड़ती है। हम अज्ञानी हैं, हम नहीं जानते कि हमारे लिए अच्छा क्या है। इसलिए बेहतर यही है कि हम उसी पर छोड़ दें कि वह हमें वही दे जो हमारे लिए अच्छा समझे। इसीलिए हजरत ईसा ने कहा था, हे अविश्वासियों, तुम अपनी मांगों की लंबी सूची बनाकर परमात्मा से प्रार्थना करते हो कि वह तुम्हें यह दे दे और वह दे दे। यह तो सिर्फ परमात्मा में तुम्हारे विश्वास की कमी को प्रकट करता है, क्योंकि आप यह समझते हो कि जब तक आप उससे मांगोगे नहीं वह आपको कुछ देगा नहीं। जो पुत्र अपने पिता का प्यारा होता है, पिता हमेशा उसे देने के लिए तैयार रहता है। अगर पुत्र आज्ञाकारी नहीं है, पिता को प्यार नहीं करता और हमेशा कुछ ना कुछ मांगता ही रहता है, तो पिता भी उसे कुछ देने से कतराता है। इसलिए हमें अपने पिता का प्यारा बनना है, उसकी आज्ञा में रहना है। जिस चीज की हमें जरूरत है उसे देने के लिए वह हमसे ज्यादा उत्सुक है। हम नहीं जानते कि हम उससे क्या मांगे, लेकिन वह जानता है कि उसने हमें क्या देना है। हम कंकड़ पत्थर ही मांगते हैं, जबकि वह हमें हीरे जवाहरात देना चाहता है। हम सिर्फ इन दुनियावी चीजों के मोह में बंधे रहकर ही खुश हैं, जबकि वह हमें इनसे बेहतर कहीं ज्यादा ऊंची चीज देना चाहता है। हम तुच्छ भिखारी हैं, जबकि वह एक दयालु दाता है। हम दिन रात परमात्मा से अपनी समस्याओं का हल चाहते हैं, लेकिन अगर हम सब कुछ उस पर छोड़ दें तो वह हमें और भी ऊंची चीज बख्श देगा।
फिर क्या यह सब पहले से ही निश्चित है?
लेकिन हमें अपना फर्ज निभाना है। हमें प्रिय और आज्ञाकारी बनना है। हमें उसके हुक्म में रहना है। अगर आपके घर में कोई नौकरानी बड़ी मेहनत से काम करती है अपना काम वफादारी और सावधानी से करती है, तो आप हमेशा उसे कोई ना कोई तोहफा देना चाहते हैं, उसे खुश रखना चाहते हैं, आप उसे ज्यादा से ज्यादा देना चाहते हैं। लेकिन अगर वह हमेशा बड़बड़ाती रहती है और अपने काम की तरफ ध्यान नहीं देती, तो आप उससे छुटकारा पाना चाहते हैं। जब हमारा तौर तरीका ऐसा है तो जरा सोचें, परमात्मा हमारे लिए कितना करेगा। हजरत ईसा ने एक बहुत खूबसूरत मिसाल दी है। अगर आप अपने बच्चों के प्रति इतने उदार हैं कि जो भी वे चाहते हैं आप उन्हें देते हैं, तो क्या आप सोचते हैं कि आपका पिता आपसे कम उदार है और जिस चीज की आपको जरूरत है वह आपको नहीं देगा?
प्रश्न 261। महाराज जी, जब हम रोज़ अपने साथियों के साथ काम करते हैं और वे हमारी आलोचना करने लगते हैं, जिसमें और लोग भी शामिल होकर हमारे खिलाफ हो जाते हैं, तब क्या हम इसके लिए खुद को जिम्मेदार मानें या हम अपनी बात पर डटे रहें?
अगर हम ऐसा सोचते हैं कि हम दुनिया की, अपने आसपास के लोगों की सब समस्याएँ हल कर लेंगे, तो इसके लिए एक जीवन काल तो क्या, सैकड़ों जीवन भी कम पड़ेंगे। हमें इन चीजों से, इन समस्याओं से ऊपर उठना है ताकि हमारे मन पर इनका असर ही ना हो। हमारे आसपास जो कुछ भी होने वाला है उसे होने दें। इसीलिए संतजन आमतौर पर कमल की मिसाल देते हैं। इस पौधे की जड़ें हमेशा पानी में होती हैं, लेकिन फूल पानी के ऊपर होता है। शब्द या नाम की कमाई के द्वारा हमें इन बातों से ऊपर उठना होगा। दुनिया की समस्याएँ हल करने में हम कभी कामयाब नहीं हो सकते। इतिहास गवाह है कि संसार में आज तक कितने संत और समाज सुधारक आ चुके हैं, लेकिन यहां कोई सुधार नहीं हुआ, बल्कि उनकी सारी कोशिशों के बावजूद भी दुनिया में आज पहले से ज्यादा बुराई नजर आती है। लेकिन संत इस काम के लिए नहीं आते। कोई भी संत महात्मा संसार का सुधार करने के लिए नहीं आता। संत केवल उन आत्माओं को वापस ले जाकर मालिक के साथ मिलाने के लिए आते हैं जो उन्हें सौंपी गई हैं, जैसा कि हजरत ईसा ने भी अपने समय में किया था। हजरत ईसा ने भी यही कहा था कि मैं संसार में शांति कायम करने नहीं आया हूं। संत हमेशा मालिक की रजा में रहने का, खुद को मालिक के सुपुर्द करने का उपदेश देते हैं। इसका मतलब यह है कि हमें अपने अच्छे या बुरे कर्मों के फलस्वरूप मिलने वाले सुख और दुख दोनों को ही धैर्यपूर्वक हंसते हंसते भोग लेना चाहिए। ना तो हम दुख में इतने परेशान हों कि मालिक को ही भूल जाएं, और ना ही सुख में इतना खो जाएं कि संसार के भोगों में ही लगे रहें और मालिक की याद ही ना रहे।
दुख हो या सुख, हर हालत में हमें मालिक को हमेशा याद रखना है। हमारे आसपास का माहौल कभी नहीं बदलेगा। हमें ही अपने आप को बदलना पड़ता है।
प्रश्न दो सौ बासठ। क्या पिछले कर्मों के फलस्वरूप बने भाग्य के कारण हम मजबूर हो जाते हैं?
पिछले जन्मों में बोए हुए बीज अब हमारा भाग्य बन चुके हैं, जिसे हमने इस जीवन काल में भोगना है। यही भाग्य है। हम इसी के साथ पैदा हुए हैं और ज़िंदगी भर इसका भुगतान करेंगे। यह पहले से ही निश्चित है। हमने खुद ही ये सब कर्म किए हैं और अब उनका नतीजा भुगत रहे हैं। यही कर्म हमारा प्रारब्ध बन गए हैं, जिसे हमें भोगना ही पड़ता है। लेकिन अगर आप अपना ध्यान अंदर शब्द या नाम के साथ जोड़ लें तो आपको इन कर्मों का भुगतान करने की ताकत मिल जाती है। आप आसानी से अपना मानसिक संतुलन नहीं खोते और मालिक की मौत समझकर इन सभी कर्मों को खुशी खुशी भोग लेते हैं। इस तरह खुशी खुशी सारे कर्मों का भुगतान करने में कामयाब हो जाते हैं।
प्रश्न दो सौ तिरसठ। अगर ज़िंदगी से तंग आकर कोई गुरु से विनती करे कि उसे ज़िंदगी से छुटकारा चाहिए तो क्या गुरु मौत देकर उसे छुटकारा दिला देगा?
ज़िंदगी से कभी उचाट नहीं होना चाहिए। हमें इस ज़िंदगी से पूरा पूरा फ़ायदा उठाने की कोशिश करनी चाहिए। जहाँ तक हो सके हमें अच्छे से अच्छे साधन अपनाते हुए मालिक की बख्शी हुई इस ज़िंदगी को अच्छे से अच्छे ढंग से बिताना चाहिए। साथ ही साथ अपने रास्ते को, अपनी मंजिल और मकसद को हमेशा आँखों के सामने रखना चाहिए। हमें अपनी मंजिल पर पहुँचने के लिए रास्ता तय करना है, लेकिन आमतौर पर हम थक जाते हैं, क्योंकि हमारे हालात निश्चित हैं, इसलिए घटनाएँ हमारी मर्ज़ी के मुताबिक नहीं घटती। अगर हम इस शरीर से छुटकारा पा लेते हैं तो क्या मालूम हमें अगला शरीर कैसा मिले, इससे अच्छा या इससे भी ज़्यादा बुरा। इसलिए जो मौका हमें अभी मिला हुआ है, उसका पूरा फ़ायदा उठाना चाहिए और दिल में कभी ऐसे ख्याल नहीं लाने चाहिए।
प्रश्न दो सौ चौसठ, क्या ऐसे सत्संगी हैं जो ज़िंदगी में बहुत सुखी हैं?
हम रोज इसकी चर्चा करते हैं। हमारे अच्छे और बुरे कर्मों के कारण ही हमें मनुष्य जन्म मिलता है। यहाँ गर्म और ठंडी दोनों तरह की हवाएँ चलती हैं। जब गर्म हवा चलती है और हम खुद को उससे बचाकर रखते हैं तो हम सुखी रहते हैं। जब ठंडी हवा चलती है और हम अपना बचाव कर लेते हैं, तब भी हम सुखी रहते हैं। गर्म और ठंडी हवाएँ चलती रहेंगी, सर्दी भी आएगी, गर्मी भी आएगी। अच्छे कर्मों का नतीजा भी सामने आएगा और बुरे कर्मों का भी।
लेकिन अगर आप अपने आप को इन घटनाओं के मुताबिक ढाल लेते हैं तो आप सुखी रहते हैं, खुश रहते हैं। अगर आप ऐसा नहीं करते तो आप दुखी रहते हैं। आपको इन घटनाओं के मुताबिक खुद को बदलना पड़ता है, क्योंकि वे पहले से ही तय हो चुकी हैं। वे पहले से ही घट चुकी हैं। आप अपने कर्मों के सिलसिले को बदल नहीं सकते, लेकिन सुखी रहने के लिए आपको ही उन कर्मों के मुताबिक बदलना पड़ता है। सर्दी का मौसम आते आते अगर हमने पूरे घर को गर्म रखने की तैयारी कर ली है और गर्म कपड़ों का प्रबंध कर लिया है तो हम सुखी रहेंगे। तब सर्दी से हम परेशान नहीं होंगे। गर्मी के मौसम में अगर हमारे पास कमरे को ठंडा रखने के साधन जैसे एयर कंडीशनर, पंखा, पीने के ठंडे पेय आदि हैं तो हम सुखी रहते हैं। हमने अपने आप को मौसम के मुताबिक ढाल लिया है, इसलिए तब हम सुख चैन से रहते हैं। हम गर्मी या सर्दी को आने से रोक नहीं सकते। ऐसा नजरिया सही नहीं है। हमें मनुष्य जन्म अपने अच्छे और बुरे कर्मों की वजह से मिलता है। अगर हमारे सिर्फ अच्छे कर्म होते, हम स्वर्ग में होते, और अगर हमारे केवल बुरे कर्म होते तो हम नरक में होते। हमें अच्छे और बुरे दोनों तरह के कर्मों के मिले-जुले प्रभाव को भोगना है। सुख के झोंके भी आते हैं और दुख की आंधी भी आती है, लेकिन अपने आप को उनके मुताबिक ढाल लेने से हम खुश रहते हैं। यही सही नजरिया है। अगर हमारे किसी प्रियजन की मृत्यु हो जाती है और हम बिना किसी शिकायत के उसे मालिक की रजा मान लेते हैं, तो हम उसे मंजूर कर लेते हैं। लेकिन कोई दूसरा इस सदमे को बर्दाश्त ना कर पाने के कारण आत्महत्या करने तक उतारू हो सकता है। दोनों ने अपने किसी प्रियजन को खोया है और दोनों का दुख एक जैसा है, लेकिन दोनों का नजरिया अलग-अलग है। इस प्रकार हमें खुश रहने के लिए जीवन की घटनाओं के प्रति अपने नजरिए को बदलना पड़ता है। मालिक हमें जैसे भी, जिन हालात में भी रखता है, हमें खुश रहने की कोशिश करनी चाहिए। जो कुछ भी वह दे, हमें उसकी दया मेहर समझकर ग्रहण करना चाहिए। इसीलिए हजरत ईसा ने कहा था, तुम छोटे बच्चे की तरह बनो। आप उसे खेलने के लिए एक पत्थर भी देते हो तो भी वह खुश हो जाता है, और अगर आप उसे खेलने के लिए हीरा देते हो तो भी वह खुश रहता है। वह पत्थर और हीरे में फर्क नहीं करता। इसलिए चाहे सर्द हवा चल रही हो या गर्म, हमें भी जिंदगी की घटनाओं में फर्क नहीं करना चाहिए। जिस हाल में मालिक रखे, हमें उसी में खुश रहना चाहिए। हमारा ऐसा नजरिया तभी बन सकता है जब हम नियम पूर्वक भजन सिमरन करते हैं। केवल भजन सिमरन के द्वारा ही हम अपने अंदर वह शांति कायम कर सकते हैं और फिर दूसरों के साथ भी वह सुख शांति बांट सकते हैं।
आप किसी दुखी इंसान के पास जाते हैं तो वह आपको दो मिनट में दुखी कर देगा। लेकिन अगर आप किसी खुश मिजाज इंसान के पास जाते हैं तो चाहे आप कितने भी दुखी क्यों ना हो, आप उसके पास से हँसते मुस्कुराते हुए वापस आएँगे, क्योंकि हम दूसरों को वही देते हैं जो हमारे पास है। हम वही बांटते हैं जो हमारे पास है।
प्रश्न दो सौ पैंसठ। जब किसी सत्संगी के मन में सेवा करने की तीव्र इच्छा जागृत होती है तो क्या उसे सेवा की उस भावना को सिर्फ भजन सिमरन करने में लगाना चाहिए?
नहीं, वह जो भी सेवा करने के काबिल हो कर सकता है। बेशक सबसे बड़ी सेवा भजन सिमरन ही है, लेकिन कुछ दूसरी तरह की सेवाएँ भी हैं जो मन को भजन सिमरन में लगाने के लिए बड़ी सहायक होती हैं। मन को परमात्मा की रजा में राजी रहने के लिए तैयार करना भी सेवा ही है।
हम प्रतिदिन ऐसा कैसे कर सकते हैं?
हमें जिंदगी के हर कदम पर कई तरह के हालात का सामना करना पड़ता है और जिंदगी में हर कदम पर हमें अपने मन को समझाना पड़ता है कि जो कुछ हमारे भाग्य में है हमें उसे मुस्कुराते हुए खुशी-खुशी स्वीकार करना चाहिए। हर वक्त शिकायत ही क्यों करते रहें? यह मन का लगातार चलने वाला अभ्यास है। यह भी एक तरह की सेवा ही है, क्योंकि इससे हमें भजन सिमरन में सहायता मिलेगी। अगर हम हमेशा छोटी-छोटी बात पर परेशान होते रहेंगे तो हम ध्यान को एकाग्र कैसे कर सकते हैं? भजन सिमरन कैसे कर सकते हैं? अगर हर छोटी सी बात को हिमालय के पहाड़ जितना बड़ा बना लेंगे तो हम अपने मन को एकाग्र कैसे कर सकेंगे? हमें परेशानियों को भुलाना होगा, हमें दूसरों को माफ करना होगा। अपने मन को इस तरह ढालना होगा कि वह हर चीज सहजता और सरलता से ले और सब कुछ हंसकर टाल दे, किसी भी बात की परवाह ना करे। यह सब करना ही मन की आदत बनाना है।
प्रश्न दो सौ छियासठ। महाराज जी, मैं यहाँ पहली बार आया हूँ। मुझे बड़ी हैरानी होती है जब मैं सत्संगियों को अक्सर यह कहते सुनता हूँ, सदगुरु ने मेरे जीवन का रुख इस तरफ मोड़ दिया है या वे मेरी समस्याएँ सुलझा रहे हैं। जिस तरह लोग बात करते हैं, लगता है कि वे सदगुरु के देह स्वरूप की बात कर रहे हैं। कृपया क्या आप मुझे यह बताएँगे कि बाहरी तौर पर या फिर अंदरूनी तौर पर सदगुरु किस तरह हमारा मार्गदर्शन करते हैं?
हमें अपने प्रारब्ध को भोगना पड़ता है। हमारा भाग्य पहले से ही निश्चित है, जिसे हमें भुगतना होता है। अपना संतुलन खोए बिना उस प्रारब्ध को खुशी खुशी भुगतने में सदगुरु हमारी सहायता कर सकते हैं। अगर हम अपना भजन सिमरन नियम पूर्वक करते हैं, अगर हम संतमत के उसूलों के मुताबिक जिंदगी जीते हैं, तो हमारे लिए उस प्रारब्ध को भुगतना आसान हो जाता है। आप कह सकते हैं कि उस प्रारब्ध को भोगने में सदगुरु आपका मार्गदर्शन कर रहे हैं, या सदगुरु की दया मेहर से आप अपनी प्रारब्ध का खुशी खुशी भुगतान कर रहे हैं। यह सिर्फ कुछ बातों को समझाने का एक ढंग है, लेकिन आप अपने भाग्य को बदल नहीं सकते। आपको इसे भोगना ही है। आपको अपने जीवन की घटनाओं का सामना करने के लिए तैयार रहना होगा, क्योंकि आप उन्हें बदल नहीं सकते। लेकिन अगर आप अपने आप को उनके मुताबिक ढाल लेते हैं तो फिर कोई समस्या नहीं होती। जब हम खुद को जीवन की घटनाओं के मुताबिक नहीं ढालते, तब हम दुखी हो जाते हैं। जब किसी की मृत्यु होती है, उस वक्त अगर हम इस सच्चाई को मानने से इनकार करते हैं कि वह वाकई चला गया है, तो हम ही दुख उठाते हैं, क्योंकि वह आत्मा तो वापस आने वाली नहीं है, वह तो जा चुकी है। सर्दी भी आएगी, गर्मी भी आएगी। आप मौसम का यह सिलसिला बदल नहीं सकते। अगर आप खुद को मौसम के मुताबिक नहीं ढालते तो आप सर्दी में कांपते रहोगे और गर्मी में पसीना पसीना हो जाओगे। लेकिन अगर आप खुद को सर्दी और गर्मी के मुताबिक ढाल लेते हो तो सर्दी भी गुजर जाएगी और गर्मी भी आकर चली जाएगी, तब कोई समस्या नहीं होगी। इसी तरह हमें अच्छे और बुरे कर्मों के नतीजों का सामना करना है। कभी हम खुश होते हैं, कभी हम दुखी होते हैं, क्योंकि हम सभी के अच्छे और बुरे दोनों तरह के कर्म होते हैं। अच्छे और बुरे कर्मों के मेल से ही हमें यह मनुष्य जन्म मिला है। कभी हम रो रहे होते हैं, कभी हम मुस्कुरा रहे होते हैं, लेकिन भजन सिमरन निश्चय ही हमें अपनी जिंदगी की इन सुखदाई और दुखदाई घटनाओं में से गुजरने में सहायता करता है। आप इसका श्रेय सदगुरु को दे सकते हैं, आप किसी को भी इसका श्रेय दे सकते हैं, लेकिन हमें अपने प्रारब्ध को खुशी-खुशी भुगतने के लिए खुद को तैयार करना पड़ता है।
प्रश्न दो सौ सतासठ। महाराज जी, परमपिता परमात्मा को संबोधित करके जो ये वचन कहे गए हैं, क्या आप उनकी व्याख्या करेंगे? जे सुख दे त तुझे आराधी, दुख भी तुझे दियाई।
जे भुख दे ता इत ही राजा, दुख विच सूख मनाई।
इन वचनों का मतलब यह है कि मालिक जिस अवस्था में भी हमें रखे, हमें हमेशा उसकी भक्ति में लगे रहना चाहिए। अगर मालिक ने धन दौलत बख्शी है तो मालिक को भूल नहीं जाना चाहिए, बल्कि भजन सिमरन को अपना वक्त देना चाहिए। यह सुख हमारे उन कर्मों का हिस्सा है जिनका भुगतान हमें इस जन्म में करना है। अगर हम गरीब हैं तो भी हमें निराश नहीं होना चाहिए, हमें दुखी नहीं होना चाहिए। उस हाल में भी यही कोशिश करनी चाहिए कि अपना वक्त भजन सिमरन में उसकी याद में बिताएँ। कहने का भाव यह है कि जिस अवस्था में भी मालिक हमें रखे, हमें मनुष्य शरीर के इस मौके का पूरा पूरा फायदा उठाना चाहिए, ताकि अपना रूहानी सफर तय करके हम अपनी मंजिल पर वापस पहुँच जाएँ और वापस जाकर उस कुल मालिक में समा जाएँ। जैसा कि मैंने कल भी समझाया था कि जीवों के अपने अपने कर्मों के मुताबिक यह संसार गरीब और अमीर, सुखी और दुखी लोगों से भरा पड़ा है। अच्छे और बुरे कर्मों के मेल से ही हमें मनुष्य शरीर मिलता है। हमने अच्छे और बुरे दोनों तरह के बीज बोए हैं। इस देह में बैठकर हमें अच्छे बुरे दोनों तरह के बीजों की फसल काटनी है। इसलिए लाजमी है कि हमारे जीवन में सुख के पल भी आएँगे और दुख के पल भी होंगे। अगर हमारे शुभ कर्म ज्यादा हैं और बुरे कर्म कम हैं, तो हम दुनिया में ज्यादा सुखी और कम दुखी होते हैं। अगर हमारे पापों का बोझ ज्यादा है और पुण्य कम है, तो हम ज्यादा दुखी और कम सुखी होते हैं। लेकिन अच्छे और बुरे दोनों तरह के कर्मों के इकट्ठे होने से ही मनुष्य शरीर मिलता है। अगर हमारे केवल अच्छे कर्म होते तो हम स्वर्ग में होते, अगर केवल बुरे कर्म होते तो हम नरक में होते। अगर हम अच्छे कर्मों का फल भोगते हुए संसार के सुखों और इंद्रियों के भोगों में फंसकर मालिक को भूल जाते हैं और बुरे कर्मों का फल भोगते हुए इतने हताश और दुखी हो जाते हैं कि मालिक के बारे में सोच भी नहीं सकते, हम हमेशा दुखी ही रहते हैं। फिर भी मालिक को याद नहीं करते तो फिर हम मालिक को याद कब करेंगे? हमें सुख और दुख दोनों ही भुगतना है और हर हाल में मालिक को याद रखना है। इस संसार में रहते हुए हमें अच्छे और बुरे दोनों तरह के कर्मों का फल भोगना है। इन वचनों का यही भाव है कि हमें हमेशा मालिक की रजा में रहना चाहिए।
वह हमें चाहे जिस भी अवस्था में रखे, हम चाहे अच्छे कर्मों का हिसाब चुका रहे हों, चाहे बुरे कर्मों का, किसी भी हालत में और किसी भी स्थिति में उसे कभी नहीं भूलना चाहिए। हमें मालिक को हमेशा सामने रखना है, अपनी मंजिल को सामने रखना है। इस शरीर में रहते हुए और अपने अच्छे और बुरे कर्मों का भुगतान करते हुए हमें जिस लक्ष्य को हासिल करना है उसे कभी नहीं भूलना चाहिए। उस रूहानी मार्ग को कभी नहीं भूलना चाहिए। इसीलिए गुरु साहिब कहते हैं कि हे मालिक, मुझे तू किसी भी अवस्था में क्यों ना रखे, मैं तुझे कभी नहीं भूलूँगा, क्योंकि मुझे यह मनुष्य जन्म सिर्फ तुझे याद करने के लिए ही मिला है। मैं इस मनुष्य शरीर में आने का मकसद तभी पूरा कर सकता हूँ अगर तेरी भक्ति करूँ। अगर मैं ऐसा नहीं करता तो मैं मनुष्य शरीर का सही फायदा नहीं ले रहा हूँ।
प्रश्न दो सौ अड़सठ। महाराज जी, अगर हम सब जिंदगी की स्टेज पर एक्टर हैं तो हम अपने पार्ट को और अच्छी तरह कैसे निभा सकते हैं?
अपने पार्ट को अच्छी तरह निभाकर हम जिंदगी की स्टेज पर अच्छे कलाकार बन सकते हैं। हमारे भाग्य में जो कुछ भी लिखा है उसे मालिक की मौज समझकर खुशी-खुशी मंजूर कर लेना चाहिए। और आप यह तभी कर सकते हैं जब आप नियमपूर्वक भजन सिमरन करते हैं। कोई दूसरा तरीका नहीं है। लेकिन हम अपने आप को उस रोल से जोड़ लेते हैं और इसे ही सच समझने लगते हैं। हम भूल जाते हैं कि हम केवल अपना रोल निभा रहे हैं। इसलिए हमें हमेशा यह बात याद रखनी चाहिए कि यह केवल एक्टिंग है, इसमें कोई सच्चाई नहीं है। हमें इस बात का एहसास जरूर होना चाहिए और यह केवल भजन सिमरन से ही हो सकता है, कोई दूसरा रास्ता नहीं है। नहीं तो हम नाटक के दूसरे पात्रों में उलझकर रह जाते हैं।
प्रश्न दो सौ उनहत्तर। एक कलाकार के बजाय एक दर्शक के रूप में वापस आने से क्या भाव है?
एक दर्शक के रूप में यहाँ आने का मतलब है कि जो भी प्रारब्ध हम अपने साथ लेकर आए हैं उसमें उलझे बिना या उससे प्रभावित हुए बगैर उसका खुशी-खुशी भुगतान करना। स्टेज पर आपको एक खास पार्ट अदा करने के लिए मिलता है। एक दर्शक के रूप में ही आप स्टेज पर अपना रोल निभाते हैं। आप उस रोल में खो नहीं जाते, वरना आप भूल जाएँगे कि आप एक्टिंग कर रहे हैं। ऐसे में आप किसी पात्र को सचमुच अपनी पत्नी, किसी को अपना बच्चा समझने लगेंगे। अगर आप अपना रोल निभाने के लिए किसी पात्र का अभिनय करते हैं तो आप दर्शक मात्र हैं, नहीं तो आप उसमें उलझ जाएँगे। हम सब अपने अपने कर्मों के मुताबिक अपना अपना रोल निभा रहे हैं।
लेकिन हम ऐसा एक दर्शक के रूप में नहीं कर रहे। हम अभिनय करते हुए उसमें उलझते जा रहे हैं। हम तो वह पात्र ही बनते जा रहे हैं।
प्रश्न 270 क्या सदगुरु कई बार हमारे जीवन में आने वाली बहुत भारी मुसीबत को सुई की चुभन जितना कर देते हैं?
यहाँ सुई की चुभन का सवाल नहीं है। असल में आप पर उन कर्मों का असर नहीं होता। आपका नजरिया ऐसा बन जाता है कि आप अपने प्रारब्ध को मालिक की मौज समझकर स्वीकार कर लेते हैं। मिसाल के तौर पर किसी के बच्चे की मृत्यु हो जाती है। यह तो कुदरती है कि सभी को अपने बच्चे से मोह होता है। एक इंसान के लिए उस बच्चे की मौत कहर ढा देती है, जबकि दूसरा इंसान दृढ़ इच्छा शक्ति से या मालिक की दया मेहर से हालात से समझौता कर लेता है और खुद को समझाता है, अगर जीना है तो मुझे इस बात को स्वीकार करना ही होगा। वह इसे सहज भाव से लेता है। दोनों के बच्चे की मृत्यु हुई है, दोनों एक ही स्थिति से गुजर रहे हैं। इस प्रकार यह आपके नजरिए पर निर्भर करता है कि आप दुखी रहना चाहते हैं या दुख से ऊपर उठना चाहते हैं। भजन सिमरन की सहायता से जीवन के प्रति हमारा नजरिया बदल जाता है। हम जिंदगी की घटनाओं को मालिक की रजा समझने लगते हैं और उनसे बहुत ज्यादा प्रभावित नहीं होते। तब हमारा संतुलन इतनी आसानी से नहीं बिगड़ता। लेकिन हमारा प्रारब्ध हमारे जीवन की घटनाओं का सिलसिला नहीं बदल सकता।
प्रश्न 271 महाराज जी, मेरा सवाल है खुश रहने के बारे में। मैंने आपको कई बार कहते सुना है कि सत्संगियों को हमेशा खुश रहना चाहिए। मैं कई बार आपके बिछोड़े के कारण दुखी हो जाता हूँ। आप यह भी कहते हैं कि वे लोग खुशकिस्मत हैं जो शोक मनाते हैं, क्योंकि उनको ही सुकून मिलेगा। ये दोनों बातें बिल्कुल अलग सी लगती हैं। आप कृपया करके हमें इस दुनिया में खुश रहने के बारे में कुछ बताएँगे?
हम इस दुनिया में दुखी रहते हैं, लेकिन जब हम संत मार्ग पर आ जाते हैं तो हमें परमात्मा के पास वापस जाने की राह मिल जाती है। हमारा परमात्मा के पास वापस जाने का सिलसिला शुरू हो जाता है। हमारे खुश रहने के लिए यह भरोसा ही काफी है कि अब हमें मालूम हो गया है कि हमारा कोई पिता है, हमारी कोई मंजिल है, हमारा कोई लक्ष्य है जिसे हमने हासिल करना है। हमें उसके बिछोड़े का एहसास होने लगता है और हमने उस बिछोड़े से छुटकारा पाकर वापस परमात्मा के पास जाना है। हमें रास्ते का ज्ञान हो गया है। हम जानते हैं कि हमें क्या करना है और अगर हम उसका अभ्यास करते हैं तो हमें अपने आप ही अपने अंदर आनंद और शांति महसूस होगी।
अगर आप जंगल में भटक गए हैं और कोई आपको आपके घर की दिशा बता देता है तो आपको खुशी होती है। कम से कम अब आपको यह तो पता चल गया है कि आपने किस दिशा में जाना है। अब आप अंधेरे में नहीं भटक रहे। आपको सच्ची खुशी तभी मिलेगी जब आप वापस अपने घर पहुँच जाएँगे। लेकिन घर जाने की दिशा और रास्ते का पता लग जाने से भी आपको खुशी मिलती है। आप जितना अपनी मंजिल के नजदीक पहुँचते जाते हैं, आपको उतनी ही ज्यादा खुशी मिलती है। फिर हमें यह भी पता चल जाता है कि हमारे हाथ में कुछ नहीं है। हमारे जीवन में जो कुछ होना है वह पहले से ही कहीं निश्चित हो चुका है। हमें सिर्फ उसे भुगतना है। इसलिए हमें जीवन की घटनाओं के बारे में बेकार की चिंता नहीं करनी चाहिए, क्योंकि हम इस स्थिति में नहीं हैं कि उन्हें बदल सकें। हम अपने जीवन के घटना चक्र को, अपने कर्मों के सिलसिले को बदल नहीं सकते। हमें लहरों के साथ-साथ तैरना है। हम लहरों की उल्टी दिशा में नहीं तैर सकते। इसलिए हमें जीवन की घटनाओं को वैसे ही स्वीकार करना है जैसे वे घटती हैं। अगर हम इस सच्चाई को जान जाएँ कि हमें लहरों के बहाव के साथ-साथ तैरना है, तो हम खुश रह सकते हैं। इसके अलावा कोई और चारा भी नहीं है। हमें इस सच्चाई को स्वीकार करना ही होगा।
प्रश्न दो सौ बहत्तर। महाराज जी, सच्चाई तो यह है कि अगर कोई इंसान भजन सिमरन के दौरान या अंतर में अपनी समस्या सदगुरु को बताता है तो यह भी एक तरह की प्रार्थना ही है। हम सदगुरु से मार्गदर्शन के लिए प्रार्थना कर रहे होते हैं।
हाँ, भजन सिमरन हमारी सभी समस्याओं का समाधान है। उसके सामने अपनी मांगों की सूची रखने की बजाय अपने भजन सिमरन को रखो, तब आप उन समस्याओं से ऊपर उठ जाएँगे और वे आपके मन पर असर नहीं करेंगी। आप दुनिया की समस्याओं को सुलझाने में कभी कामयाब नहीं हो सकते, लेकिन हम उन समस्याओं से ऊपर जरूर उठ सकते हैं, जिससे कि वे हमें प्रभावित ना करें, परेशान ना करें, बल्कि हमारे लिए उनकी कोई अहमियत ही ना रहे। इसमें भजन सिमरन से ही सहायता मिलती है और यह सभी समस्याओं का हल है। हल का यह मतलब नहीं कि वे समस्याएँ हमारी मर्जी के मुताबिक हल हो जाएँगी। प्रारब्ध ने तो अपना खेल खेलना ही है, लेकिन नियमपूर्वक भजन सिमरन करके आप प्रारब्ध का खुशी-खुशी भुगतान कर पाएँगे। आप अपनी मर्जी से अपने प्रारब्ध को एक दर्शक के रूप में देखने लगेंगे।
समस्याओं के प्रति हमारा यही नजरिया होना चाहिए। घटनाएँ कभी हमारी इच्छाओं के मुताबिक नहीं बदलेंगी। हमें खुद को उन घटनाओं के मुताबिक ढालना होगा। अपने आप को घटनाओं के मुताबिक ढाल लेने में ही खुशी है, ना कि घटनाओं को अपनी मर्जी के मुताबिक ढालने में। ऐसा कभी नहीं होगा। प्रारब्ध ने अपना काम करना ही है।
प्रश्न दो सौ तिहत्तर, क्या दुख आने से हमारा कोई हित होता है? क्या यह हमें उपराम करता है या हमारे मन को निर्मल करता है?
दुख का मतलब है पश्चाताप। अगर दुख से आपका मतलब पश्चाताप करने से है और पश्चाताप सच्चे मन से उसी गलती को दोबारा ना दोहराने की प्रतिज्ञा है, तो निश्चय ही यह हमारी सहायता करता है। बिना वजह अपने आप को दुखी करने से कोई समस्या हल नहीं होती। यह खुद को अपने प्रारब्ध के मुताबिक ढालने की कोशिश नहीं है। क्यों ना अपने भाग्य को हंसी खुशी स्वीकार कर लें। जब भाग्य को बदला ही नहीं जा सकता तो चेहरे पर शिकन क्यों लाएं? जब आप अपने जीवन की घटनाओं को बदल नहीं सकते, तब आपको उनका सामना करना पड़ेगा। आपको लहरों के साथ साथ तैरना ही होगा, तो क्यों ना फिर उन्हें खुशी से स्वीकार कर लें। रोएं और चिल्लाएं क्यों? चेहरे पर शिकन किस लिए लाएं? रोने चिल्लाने से कोई फायदा नहीं होगा, क्योंकि इससे हमारे जीवन की घटनाएं बदल नहीं सकती। अगर वे बदलेंगी नहीं तो चिंता क्यों करें? उन्हें मालिक की मौत समझकर स्वीकार कर लें।
प्रश्न दो सौ चौहत्तर, अगर मेरी जिंदगी में कोई बहुत बड़ी समस्या आ जाती है और मैं इसका बोझ उठाने में असमर्थ हूँ, तो क्या मैं इस बोझ को सदगुरु पर डाल सकता हूँ या मुझे इसे अकेले ही उठाना है?
आप अपने मन से बोझ उतारकर फेंक सकते हैं। इसे किसी दूसरे के कंधे पर छोड़ दें। चिंता मत करें। बस आप इसे अपने कंधों से उतार दें, इसे किसी भी दूसरे को उठाने दें, क्योंकि हम इस बात को जानते हैं कि हमारे जीवन की घटनाओं का सिलसिला पहले से ही निर्धारित है। हम एक निश्चित प्रारब्ध लेकर आए हैं जिसको हमें भोगना है। फिर हम उस बोझ को अपने मन पर क्यों रखें? अगर हम कुछ बदल ही नहीं सकते तो क्यों ना उसका सामना करें? इसके बारे में चिंता क्यों करें?
प्रश्न 275। महाराज जी, हमें बताया गया है कि भजन सिमरन ही हमारी सारी समस्याओं की अचूक दवा है, लेकिन अपनी रोज़मर्रा की समस्याओं को सुलझाने के लिए, यह जानने के लिए कि सही रास्ता कौन सा है, हम सद्गुरु से रोज़-रोज़ मार्गदर्शन कैसे ले सकते हैं?
हमारा पूरा जीवन ही समस्याओं से भरा हुआ है।
यह तो हमारे नजरिए पर निर्भर करता है। समस्या शब्द को अपने अपने तराजू में तोला जाता है। कोई बात जो हमें एक समस्या की तरह लगती है, एक अलग नजरिए से देखने पर हो सकता है कि वह समस्या ही ना लगे। यह एक तरह से बात कहने का अपना अलग तरीका है। अगर हम अपने भजन सिमरन का अभ्यास करते हैं और आँखों के केंद्र पर ध्यान को एकाग्र कर लेते हैं और संत महात्माओं के उसूलों के मुताबिक जिंदगी बिताते हैं, तो हमारी इच्छा शक्ति बहुत अधिक दृढ़ हो जाती है। तब हम जीवन के हर उतार चढ़ाव का सामना कर सकते हैं। भजन सिमरन से हमें जो परम आनंद, शांति और सुख मिलता है, वह इन मुश्किलों को सहने में बहुत सहायता करता है। हम अपना संतुलन खोए बिना अपना जीवन बिता सकते हैं। हम उन मुश्किलों को हँसते हुए झेल सकते हैं। देखिए, कई चीजें ऐसी हैं जिन्हें हम नहीं बदल सकते। हम अपना भाग्य नहीं बदल सकते। हम अपने जीवन में होने वाली घटनाओं को नहीं बदल सकते, लेकिन हम निश्चित रूप से खुद को उनके मुताबिक ढाल सकते हैं। खुशी इसी में है कि जिंदगी की घटनाओं के मुताबिक खुद को ढाल लिया जाए, क्योंकि वे हमारी मर्जी, हमारी चाहत के मुताबिक बदल नहीं सकती। हमें खुद को अपने जीवन की घटनाओं के अनुसार बदलना पड़ता है।